Bihar Police इक्कीस हजार तीन सौ इक्यानवे पोस्ट के लिए जो आपका री एग्जाम का तीसरा पाली है, तीसरा पाली आज यानी कि 18 अगस्त 2024 को संपन्न हुआ है। ठीक है, आपके 18 अगस्त यानी कि आज के एग्जाम में पूछे गए ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर में जो प्रश्न आपके पूछे गए थे, सभी जिला से प्रश्न हमें प्राप्त हुए हैं। हम लोग इस वीडियो के माध्यम से आपके सभी जिलों में पूछे गए जो प्रश्न है, जीके और जीएस के प्रश्नों को हम लोग इसमें सॉल्व करने वाले हैं, जिससे आपको पता लग जाएगा कि आप अपने एग्जाम में कितना स्कोर सही कर पाए हैं। ठीक है, साथ ही साथ यह वीडियो आगामी 21 अगस्त, 25 अगस्त और 28 अगस्त जिन स्टूडेंट का एग्जाम है उन लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट यह वीडियो है, क्योंकि प्रश्न आपके एग्जाम में रिपीट हो रहे हैं। ठीक है, और अधिकतर प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे गए हैं आपके क्लास से। प्रूफ के लिए टेलीग्राम पे सारे प्रश्न डाले गए हैं, वहां से भी आप लोग जा करके देख सकते हैं। क्लियर? चलिए तो हम लोग सेशन को शुरू करते हैं। आप लोग शुरू में ही सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक कर दीजिएगा। ठीक है, चलिए देखिए प्रश्न जो पूछा गया था आप सभी से आपके एग्जाम में। देखिए प्रश्न आपके सामने है, पूछा गया था नागा अर्जुन सागर बांध किस नदी पे है। काफी बार हम इस प्रश्न को सॉल्व करवाए हैं। कृष्णा नदी अगर आपके ऑप्शन में दिया था, आप सही किए हैं, बिल्कुल आपके प्रश्न का सही जवाब है। क्लियर? अगला प्रश्न पूछा था अंतर्राज्यीय परिषद भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में आता है, तो दो सौ तिरसठ वाले ऑप्शन को अगर आप सही किए हैं, निश्चिंत रहिए, आपके प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। क्लियर? आगे प्रश्न पूछा था भारत में लोकसभा की कुल सीटें पूछा था, तो 543 है। हम जब करेंट अफेयर पढ़ाए थे आपको, यानी कि लोकसभा से संबंधित, उसमें इस प्रश्न को हम लोग जिक्र किए थे। ठीक है, आगे देखिए अगला प्रश्न पूछा था लिच्छवी की राजधानी, तो लिच्छवी की राजधानी आपका वैशाली जो था, आपके bihargk का जो मैराथन हम लिए थे उसमें आप जाइए, मिल जाएगा यह प्रश्न। ठीक है, यानी कि ऑप्शन में वैशाली दिया था, आपके प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, हड़प्पा सभ्यता से भी प्रश्न पूछे गए थे। हड़प्पा कालीन स्टेडियम आपसे पूछ लिया गया था कहाँ है, तो धौलावीरा अगर आपके ऑप्शन में दिया था, धौलावीरा अगर आप सही किए हैं, धौलावीरा, बिल्कुल आपके प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। क्लियर? आगे देखिए अगला प्रश्न स्टैटिक जीके के पूछे गए थे, पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है, तो 5 जून को पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। ठीक है, चलिए आगे देखिए, आगे का प्रश्न क्या पूछे गए थे, मानव विकास रिपोर्ट जारी करने वाला प्रथम राज्य पूछा गया था, तो मध्य प्रदेश। आप याद कीजिए जब हम एच डब्ल्यू के सीरीज चला रहे थे टेलीग्राम पे, वहां करेंट अफेयर में यह प्रश्न हम डाले हुए थे। ठीक है, मध्य प्रदेश वाले ऑप्शन को सही किए हैं, बिल्कुल आपके प्रश्न का सही जवाब है। सिंधु का उद्गम स्थल आपसे पूछा गया था, तो सिंधु नदी का उद्गम स्थल की अगर मैं बात करूं तो ध्यान रखिएगा सिंधी खवाना, आप लोग ध्यान रखिएगा, जो भी ऑप्शन में दिया था आप लगाए हैं, बिल्कुल आपके प्रश्न का सही जवाब है। ठीक है, आगे प्रश्न पूछा था भारत के प्रथम महिला पीएम आपसे पूछा था, तो कौन हो जाएंगी प्रधानमंत्री महिला, तो इंदिरा गांधी हो जाएगी। ठीक है, जो भी ऑप्शन में दिया था आप लगाए हैं, बिल्कुल आपके प्रश्न का सही जवाब है।
ओम बिरला का संसदीय क्षेत्र आपसे पूछा गया था, तो ओम बिरला का जो संसदीय क्षेत्र हो जाएगा, याद रखिएगा आप सभी लोग इस प्रश्न का जो सही जवाब हो जाएगा तो कोटा, आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। क्लियर। आगे प्रश्न पूछा गया था आईसीसी टी ट्वेंटी यानी कि मेंस फाइनल कहाँ हुआ? तो फाइनल की अगर मैं बात करूं तो अगर आपके ऑप्शन में दिया होगा यानी कि केसिंगटन, केसिंगटन ओवल बार बारडोल, बारबाडोल, बारबाडोल दिया होगा, बारबाडोल दिया होगा, यहीं पर फाइनल हुआ था, याद रखिएगा। क्या ऑप्शन में दिया था आप सभी जरूर कमेंट करके बताइए अगर आपके शिफ्ट में प्रश्न आया था तो, ठीक है। आगे प्रश्न था, यह प्रश्न भी आपके टेलीग्राम के एचडब्ल्यू के करंट अफेयर से पूछा गया है, मित्र शक्ति किस देश के बीच युद्ध अभ्यास है? तो भारत और श्रीलंका, आप सभी लोग ध्यान रखिएगा, जो भी ऑप्शन में दिया था आप लगाए हैं, बिल्कुल आपके प्रश्न का सही जवाब है। आगे पूछा था कि ई ट्वेंटी, ई ट्वेंटी आपसे पूछा गया था, ई ट्वेंटी क्या है? तो अल्कोहल मिश्रित पेट्रोल जो ऑप्शन में दिया था अगर आप लगाए हैं, बिल्कुल आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। क्लियर। आगे प्रश्न पूछा था यानी कि तत्वबोधिनी सभा के यानी कि सत तत्वबोधिनी सभा के आपसे पूछा गया था, यानी कि संस्थापक पूछा गया था, थोड़ा सा प्रश्न गलत लिख दिया गया है, ठीक है। तो तत्वबोधिनी सभा के संस्थापक हो जाएंगे यानी कि देवेंद्रनाथ टैगोर, आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। आगे प्रश्न आपसे पूछा गया था कि अंतर आणविक बल सबसे कम किसमें होता है? तो सबसे कम होता है गैस में, इस बात को ध्यान रखिएगा। और सर्वाधिक सॉरी सबसे अधिक होता है गैस में और सबसे कम होता है ठोस में, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। देखिए अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था टिहरी बांध परियोजना, तो देखिए ऑप्शन में अगर भागीरथी प्लस अलकनंदा दिया था यह भी सही है, या केवल अगर भागीरथी भी दिया होगा यह भी सही है। और ध्यान रखिएगा अगर राज्य पूछा गया होगा तो उत्तराखंड अगर आप लगाए हैं, उत्तराखंड लगाए हैं, बिल्कुल आपके प्रश्न का सही जवाब है। क्लियर। चलिए आगे देखिए, अगला प्रश्न पूछा गया था दूध का उजला रंग किसके कारण होता है? तो दूध का उजला रंग हम बायोलॉजी के मैराथन क्लास में बताए थे कि पीला रंग कैरोटीन और उजला रंग जो हो जाएगा कैसीन के कारण। कैसीन अगर आप सही किए हैं बिल्कुल आपके प्रश्न का सही जवाब है। क्लियर। आगे प्रश्न पूछा गया था राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस के लिए अगर ऑप्शन नंबर में जो भी दिया था 15 मार्च लगा है, बिल्कुल आपके प्रश्न का सही जवाब है। क्लियर। आगे प्रश्न पूछा था कोसी नदी घाटी का स्थापना, देखिए उन्नीस सौ चौवन से छप्पन हो जाएगा, क्या दिया था ऑप्शन में आप सभी जरूर हमें कमेंट करके बताइए, ठीक है। चलिए आगे देखिए, आगे प्रश्न पूछे गए थे आपसे यानी कि ऑपरेशन फ्लड का संबंध किससे है? तो दूध से है। आप सभी को कितना बार बायोलॉजी के मैराथन क्लास में हम बताए थे कि बार बार बीएसएससी, बीएसएससी, Bihar Police, बिहार दरोगा में यह प्रश्न रिपीट हुआ था, ठीक है। देखिए आपके Bihar Police में भी पूछा गया है।
आगे प्रश्न पूछा था गारो खासी जयंतिया कहाँ की जनजाति है, तो मेघालय ऑप्शन में दिया था, अगर आप सही किए हैं मेघालय, बिल्कुल आपके प्रश्न का सही जवाब है, ठीक है। आगे प्रश्न पूछा था वंदे मातरम के लेखक कौन है, तो बंकिम चंद्र चटर्जी आपके ऑप्शन में जो भी दिया था अगर आप लगाए हैं बिल्कुल आपके इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। क्लियर। चलिए आगे देखिए, और भी प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे गए थे, रिपीट हुआ है यह प्रश्न। बिहार का पहला रामसर साइट, तो कांवर ताल झील आप लोग ध्यान रखिएगा कहां पड़ता है, बेगूसराय। तो अगर कांवर झील दिया होगा ऑप्शन में जो भी दिया होगा आप सही किए हैं कांवर झील वाले ऑप्शन को, बिल्कुल आपके प्रश्न का सही जवाब है। क्लियर। आगे प्रश्न पूछा था बिहार विष्णु पथ मंदिर कहाँ है, तो bihargk के मैराथन में बताए थे कि गया में स्थित है, ठीक है। आगे प्रश्न पूछा था कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति बिहार में कब शुरू हुआ, तो बिहार में शुरू हुआ था 12 जून अठारह सौ सत्तावन को देवघर के रोहिणी गांव, हम चिला जिला बताए थे bihargk के स्पेशल क्लास में हम, कि आप लोग ध्यान रखिएगा, क्योंकि उस समय जो था अठारह सौ सत्तावन तक बिहार झारखंड एक था, झारखंड तो 2000 ईस्वी में अलग हुआ ना। तो अगर आप इस ऑप्शन को सही किए हैं जिसमें भी रोहिणी गांव दिया था, बिल्कुल आपके प्रश्न का सही जवाब है। क्लियर। आगे देखिए, आगे प्रश्न पूछा था आप सभी से कि बिहार कोकिला किसे कहा जाता है, तो शारदा सिन्हा को कहा जाता है। और एक प्रश्न और रिपीट हुआ था आपके आज एग्जाम में, बिहार का शोक नदी तो कोसी हो जाएगा, ठीक है। आगे पूछा था बिहार में लोकसभा का सीट पूछ लिया गया था, तो 40 बताए थे, कितना बार बताए थे लोकसभा का 40 और विधानसभा का 243, याद है आप लोगों को। अगर आप 40 वाले ऑप्शन को सही किए हैं निश्चिंत रहिए, आपके प्रश्न का सही जवाब है, ठीक है। आगे देखिए, महात्मा बुद्ध की तांबे की प्रतिमा आपसे पूछा गया था, तो तांबे की प्रतिमा की अगर मैं बात करूं तो याद रखिएगा आप सभी लोग, तो याद रखिएगा भागलपुर में है। भागलपुर अगर जो भी ऑप्शन में दिया था आप भागलपुर लगाए हैं, बिल्कुल आपके प्रश्न का सही जवाब है, ठीक है। आगे पूछा था कंचनजंगा कहाँ स्थित है, तो सिक्किम में स्थित है, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। आगे अपना प्रश्न मिलाइए, हिंदी भाषा से संबंधित अनुच्छेद पूछा था, तो आर्टिकल 343 ऑप्शन में दिया था, अगर आप सही किए हैं आपके प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है। आगे प्रश्न पूछा था सुदर्शन झील किस राज्य में है, तो गुजरात अगर ऑप्शन में दिया था आप सही किए हैं गुजरात, बिल्कुल आपके प्रश्न का सही जवाब है, ठीक है। आगे प्रश्न पूछा था यानी कि संविधान दिवस कब मनाया जाता है, तो 26 नवंबर को संविधान दिवस मनाया जाता है, जो भी ऑप्शन में दिया था अगर आप ठीक किए हैं बिल्कुल आपके प्रश्न का सही जवाब है, ठीक है। आगे प्रश्न पूछा था यूएनओ की स्थापना, तो याद कीजिए 24 अक्टूबर 1945 को हुआ था, ठीक है। 24 अक्टूबर 1945 वाले ऑप्शन को सही किए हैं आप, बिल्कुल आपके प्रश्न का सही जवाब है, ठीक है। आगे पूछा था भारत की वित्तीय राजधानी, काफी इजी प्रश्न है, आप सभी इस प्रश्न का जवाब बताइए हमें कमेंट करके क्या होगा, बताइए तो जल्दी क्या होगा। आगे देखिए राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस कब मनाया जाता है, तो 23 अगस्त को मनाया जाता है, ठीक है। चलिए आगे देखिए, अगला प्रश्न क्या पूछा गया था, उत्प्लावन का सिद्धांत किसने दिया, तो आर्किमिडीज ने दिया था उत्प्लावन का सिद्धांत, ध्यान रखिएगा आप लोग। आगे प्रश्न पूछा था लार में एंजाइम कौन सा पाया जाता है? तो टाइलिन नामक एंजाइम लार में पाया जाता है। क्लियर। आगे पूछा था, आज ही कराए थे इस प्रश्न को, सिरका में कौन सा अम्ल होता है? तो एसिटिक अम्ल ऑप्शन में दिया था, आप सही किए हैं, बिल्कुल आपके प्रश्न का सही जवाब है। क्लियर। आगे प्रश्न था बिहार में साक्षरता दिवस, तो बिहार का साक्षरता दिवस 2011 की जनगणना के अनुसार इकसठ पॉइंट आठ प्रतिशत है, इस बात को ध्यान रखिएगा। ठीक है। आगे प्रश्न पूछा था बिहार का लिंगानुपात, तो बिहार की अगर मैं लिंगानुपात की बात करूं तो याद रखिएगा 918 प्रति हजार पुरुष। ठीक है। आगे प्रश्न था आपका खेड़ा आंदोलन, तो खेड़ा आंदोलन 22 मार्च 1900 कब हुआ था? 18 को हुआ था। ठीक है, 22 मार्च 1918 को। क्लियर। आगे पूछा था ठोस कार्बन क्या होता है, तो CO2 को ही तो ठोस कार्बन कहा जाता है। 11 अगस्त के दिन भी यह प्रश्न पूछा गया था। ठीक है। आगे प्रश्न पूछा था बिहार में राष्ट्रपति शासन कितना बार लागू हुआ है, तो 8 बार लागू हुआ है, प्रथम बार 1968 में लागू हुआ था, इस बात को ध्यान रखिएगा। ठीक है। चलिए आगे देखिए, आगे प्रश्न पूछा था वॉशिंग मशीन का कार्य सिद्धांत, तो अपकेंद्रीय बल हो जाएगा, ऑप्शन में दिया था अपकेंद्रीय, बिल्कुल आपके प्रश्न का सही जवाब होगा। ठीक है। आगे देखिए, आगे प्रश्न आपसे पूछ लिया गया था होम रूल लीग 1916 में बाल गंगाधर तिलक ने चलाया था, बिल्कुल आपके सही जवाब है। एनी बेसेंट ने भी चलाया था मद्रास के अड्यार क्षेत्र से। ठीक है, 2 सितंबर। और फ्रांसीसी क्रांति कब हुआ, तो सत्रह सौ नवासी में फ्रांसीसी क्रांति हुआ, अगर ऑप्शन में दिया था सत्रह सौ नवासी आप लगाए हैं, बिल्कुल आपके प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। क्लियर। और भी कुछ प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे गए थे, हम आप सभी को सॉल्व करवा देते हैं। पूछा गया था मृत कोशिका की खोज किसके द्वारा और किसमें किया गया था, तो कॉर्क में किया गया था, किसके द्वारा, तो रॉबर्ट हुक के द्वारा। यह भी प्रश्न आपके एग्जाम में आया था। ठीक है। आगे भी प्रश्न आया था, हम याद आपको बता देते हैं। सबसे बड़ा संघ पूछा गया था, तो अगर आप अर्थोपोड़ा लगा है, अर्थोपोड़ा लगा है, बिल्कुल आपके प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। ठीक है। और भी प्रश्न बच्चे बता रहे थे कि सर पूछा गया था, लिख नहीं पाए हैं, आप लोग याद रख लीजिए। खिलाफत आंदोलन कब हुआ था, तो 1919 में हुआ था। ठीक है। और इसी आंदोलन का नेतृत्व यानी कि महात्मा गांधी जी ने भी किया था, उनका योगदान था, याद रखिएगा। ठीक है। आगे प्रश्न पूछा गया था कि बैटरी में कौन सा अम्ल पाया जाता है, तो एच टू एस ओ फोर अगर आपके ऑप्शन में दिया था, आप लगाए हैं, बिल्कुल आपके प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। ठीक है। आगे प्रश्न पूछा गया था आपसे आरबीआई की स्थापना आपसे पूछ लिया गया था, तो 1 अप्रैल 1935 अगर आपके ऑप्शन में दिया था, अगर आप लगाए हैं, बिल्कुल आपके प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। ठीक है। आगे देखिए, और भी प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे गए थे कि वनस्पति वसा और जंतु वसा किस प्रकार के यानी कि हाइड्रोकार्बन है, तो वनस्पति वसा संतृप्त और जंतु वसा आपके असंतृप्त हो जाएगा। क्या दिया था ऑप्शन में, आप सभी जरूर हमें कमेंट करके बताइएगा। ठीक है। आगे पूछा गया था यानी कि आगे प्रश्न पूछा था कर्मनाशा नदी गंगा में बिहार में कहाँ मिलती है, तो बक्सर के, ध्यान रखिएगा bihargk के स्पेशल क्लास में बताए थे डिस्कशन में, बक्सर के कहाँ मिलती है, चौसा में मिलती है, याद रखिएगा। अगर चौसा दिया था ऑप्शन में तो बिल्कुल आपके प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, निश्चिंत रहिए, ठीक है। आगे प्रश्न पूछा था कि जीवाणु को पौधा नहीं मानते हैं, क्यों नहीं मानते हैं, क्योंकि जीवाणुओं में सेलुलोज नहीं होता है। क्या नहीं होता है, सेलुलोज नहीं होता है, इसीलिए नहीं माना जाता है, ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, क्लियर। आगे भी प्रश्न पूछा गया था कि बजट किस अनुच्छेद में, तो 112 अनुच्छेद में बजट का प्रावधान है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। एक और प्रश्न बच्चे बता रहे थे कि पूछा गया था कि सबसे अधिक जूट कहाँ होता है, तो वेस्ट बंगाल यानी कि पश्चिम बंगाल में होता है, इस बात को भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। आगे प्रश्न पूछा गया था कि बर्ड फ्लू विषाणु, बर्ड फ्लू विषाणु तो किसे कहा जाता है, याद कीजिए, इसे बताए थे H five N one, H five N one जो भी ऑप्शन में दिया था, अगर आप इसको सही किए हैं बिल्कुल आपके प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए इस सेशन में हम लोग अधिकतर जो आज आपके 18 अगस्त Bihar Police में प्रश्न पूछे गए हैं, एकदम सटीक उत्तर आप सभी को हम सॉल्व करवा दिए हैं। अगर आपके एग्जाम में इसमें से कितना प्रश्न आपके शिफ्ट में पूछा गया था, आप अपना स्कोर हमें जरूर बताइएगा, जिससे कटऑफ का एनालिसिस जब किया जाए तो आप कटऑफ के नियरेस्ट है या दूर है आपको पता लग जाए, ठीक है। सेशन कैसा लगा जरूर हमें कमेंट करके बताइएगा। चैनल पर नए हैं जरूर आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इस सेशन को शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए तो इस सेशन को समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं फुल सोल्यूशन के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।